Hello friends, welcome to drama spoiler. जी हाँ, मैं जिंदा हूँ, बस बीमार थी और अभी भी हूँ। दुआ करना जल्दी ठीक हो जाऊँ। आज मैं एक न्यू ड्रामा एक्सप्लेन करने जा रही हूँ, जो ड्रामा इतनी ज्यादा अच्छी लगी मुझे, मुझे बस इसे ही करना है, ऐसी आवाज आई अंदर से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ड्रामा के स्टार्टिंग में दिखाता है आज से 500 साल पहले एक नाइन टेल फॉक्स को कपूल के लव को तोड़ने की चूल मची थी। उसकी वो कारनामा देख के मैरिज देवताओं को मिर्ची लगी। फिर क्या था, दो मैरिज गॉड टियांगसी और लुआन उससे फाइट करने आ गए, जिसमें लुआन जख्मी हो गई और टियांगसी उसे संभालने लगा। तभी वो फॉक्स पीछे से अटैक कर देती है, जिसे लुआन अपने ऊपर ले जाती है, जिससे टियांगसी गुस्सा होके उस पे अपना दस हजार साल के तपस्या से फॉक्स को सील कर देता है और फॉक्स भी अपने पावर से बात करती है, जिसके वजह से वो दोनों कभी एक नहीं हो सकते और टियांगसी जीवन भर अकेला रहेगा। फिर वो दोनों अलग हो जाते हैं। ये सब यू लाओ सोच रहा था, जो लुआन को 500 साल पहले ही बचा के ले आया था और उसे मैच मेकर बना दिया था। लेकिन लुआन को अभी कुछ भी याद नहीं थी। वो तो 99 मैरिज करके खुश हो रही थी, क्योंकि उसे और एक शादी करानी थी जिससे उसे प्रमोशन मिल जाएगी। लेकिन यू लाओ परेशान था, क्योंकि अगर टियांगसी और लुआन हेवन को रिटर्न नहीं करेंगे तो वहाँ के मेन गॉड उसे अर्थ को भेज देंगे। उसके पास सिर्फ एक महीना था। तभी लुआन मतलब अब की लियू यिंग सो वाला मैच मेकिंग नहीं कर पाती और चिल्लाती है, कौन बदतमीज मेरे प्रमोशन के बीच आ रहा है। ये सुन के यू लाओ बोलता है, कभी तो सीरियस हो जा, इंसान के बीच मैच मेकिंग अपने फायदे के लिए करेगी, तुझे प्यार क्या है पता भी है? लियू यिंग गुस्सा होके बोलती है, नहीं नहीं पता, जो मेरी काम है मैं कर रही हूँ। अब तक तो सब कुछ ठीक से हो रहा था, ये सो वाला ही नहीं हो रहा है, तुम्हारा सिस्टम ही खराब है, तो मैं क्या करूँ? लाओ बोलता है, तो ठीक है, तुम एक काम करो, अर्थ में जाओ, वहाँ पे जियांग चीन के पास जाओ, अगर उसके लोनली फेथ को तुम चेंज कर दोगे तो तुम जो बोलोगे मैं करूँगा, नहीं तो तुम वहीं पे रहना। लियू यिंग बोलती है, मुझे फूल मत बनाओ, मैं नहीं जाने वाली। ये सुनते ही यूलाओ तुम जाओगे बोल के उस, उसे अर्थ को धकेल देता है और बोलता है, अब तू ही कुछ कर सकती है। अर्थ में जब यिंग जियांग चिन के पास जाती है, उसे पता चलती है कि जियांग चिन तो बहुत बड़ा डॉक्टर है और लड़की क्या बुढ़िया भी उसके पीछे पागल है, लेकिन वो लड़की पे इंटरेस्टेड नहीं है। इंग भी सभी के साथ वहाँ पे खड़ा होके उसे देखने लगी। डॉक्टर जियांग बोलते हैं, बच्चे तुम अगर इंजेक्शन ले लोगे तो मैं तुम्हें कैंडी दूंगी। वो बच्ची बोलती है, पहले कैंडी दो। फिर जियांग बोलता है, ज्यादा कैंडी खाने से दांत दर्द होगा। तो वो बच्ची अपनी दांत दिखाती है, देखो मेरी तो दांत ही नहीं है। ये देख के उसके मेड़ हंसने लगे। बच्ची के इलाज के बाद लियू यिंग उसके पास गई अपने इलाज करने। वो पास से देख के जियांग पे फिदा हो जाती है।
अरे ये तो बेहद हैंडसम है। जियांग के पूछने पर वो बोलती है, मेरे पेट में बहुत दर्द है, मुझे मेडिसिन दो ना। जियांग बोलता है, कोई जरूरत नहीं, ज्यादा पानी पियो ठीक हो जाएगा। ये डॉक्टर है या मेरी मम्मी हर बात पे पानी पीने को बोल रहा है। जियांग लियू को वहाँ से जाने को बोलता है। तो जब लियू वहाँ से जा रही थी, दो आदमी उसके पास आके बोलते हैं, कहाँ जा रही हो? डॉक्टर जियांग को लड़की पसंद ही नहीं है और तुझे लगा वो तुझे भाव देंगे, वो नहीं दिए तो क्या हुआ, हम तो तुम्हें बहुत पसंद करते हैं, चलो हमारे साथ बोल के उसके ऊपर हाथ रखने ही वाले थे। डॉक्टर जियांग उन पे नीडल मार के उन्हें पैरालिस कर देते हैं। फिर उन दोनों को डॉक्टर और उनके मेड मिलके बहुत मारते हैं, लेकिन लास्ट में एक ने लियू को पीछे से धक्का दे देता है, वो जियांग के ऊपर गिरती है। तभी जियांग जब देखता है लियू उसका हाथ पकड़ी है, वो उसे साइड करके वहाँ से भाग के जाके अपना ड्रेस खोल के चेक करता है। एक्चुअली उसे एलर्जी था, जब भी कोई लड़की उसे छूती थी उसका तबीयत खराब हो जाता था, लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं हुआ था। वो सोचता है ये कौन है जिसके छूने से मुझे कुछ नहीं हुआ। तो दोस्तों ये ड्रामा तुम्हें कैसा लगा? क्या मैं इसका दूसरा पार्ट अपलोड करूं? अगर हाँ comment जरूर करना। और हाँ, आप लोग सब कहाँ से हो comment करना, मुझे भी तो पता चले मेरे दोस्त कहाँ कहाँ से हैं। फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में। Bye bye.